तो कैसे आप सभी बच्चे लोग? बच्चे देखिए, मेरा नाम है जय और आप सभी लोगों का स्वागत है bright publication चैनल पे। बच्चे देखिए, आज हम लोग हल देखेंगे कौन से अध्याय का? दूसरे नंबर अध्याय का। इसमें बहुत सारे एक्सरसाइजेज हैं, अभ्यास पत्र हैं, जैसे two point one, two point two इस तरीके से। तो आइए हम लोग अभी देखते हैं, इसका हल देख लेते हैं, ठीक है। <clears throat> आइए शुरू करते हैं। बच्चे देखिए, आप सभी लोग जो पहली बार आए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, भूलिएगा नहीं, और अपने दोस्तों को जरूर बताइएगा, ठीक है ना। देखिए ये बहुत ही अच्छा है, हमने ये पहल किया है, तो कृपया किताब को जरूर से जरूर खरीदें। चलिए देखिए, एक चर वाले रैखिक समीकरण, आपको यहाँ पे बताया जाएगा कि सवाल बना कैसे है। असल में आपके किताब में ये तो दे दिया गया कि हाँ भाई ऐसा ऐसा बना है, लेकिन ये आया कैसे है ये अभी आपको समझना है। दूसरी बात और कि बच्चे देखिए, जो पहली बार आए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। और <clears throat> एक और बात का ध्यान रखना है कि ये बनाते बनाते बीच में यदि आपको लगे कि हाँ मुझे ये आता है, तो आप दूसरा वाला सवाल नंबर पे बढ़ा बढ़ा करके देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। तो देखिए बच्चा लोग, जो पहला सवाल है, एक चर वाले रैखिक समीकरण। देखिए आपको रैखिक समीकरण पढ़ना है इसमें, ठीक है ना। और समीकरण में आपको देखिए सबसे पहला जो सवाल है, प्रश्नावली 2.1 जो है, इसमें आपको दिया गया, आप याद रखिएगा एक चर वाला सवाल ये आता है कि चर होता क्या है। देखिए यहाँ पे जो आप एक्स देख रहे हैं ना, एक्स ये सब चर है, वाई आएगा तो वाई भी चर है। तो सवाल ऐसा भी तो हो सकता है एक्स और वाई दोनों साथ में आ जाए, भाई तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर पांच, इस तरीके से। तो वो कैसा समीकरण है? वो दो चर वाला रैखिक समीकरण है। फिलहाल यहाँ पे खाली एक्स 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 दिख रहा है, है ना। तो ये एक चर वाला रैखिक समीकरण है, याद रखिएगा। दो चर वाला आप नाइन्थ में नहीं टेंथ में पढ़ेंगे, नाइन्थ में भी पढ़ना है। चलिए तो बबुआ लोग आ जाइए अपने प्रश्न पे। तो भैया सवाल है कि तीन एक्स माइनस तीन एक्स माइनस तीन बराबर पंद्रह है, इसका आपको एक्स का मान निकालना है। चलिए निकाल के दिखा दीजिए। देखिए हम दिखा देते हैं। आप जानते हैं कि हम लोग पीछे ही इससे पिछले वाले अभ्यास में हम लोगों ने वितरण नियम देखा है। मतलब एक बार इसको इससे गुना करेंगे, एक बार इसको इससे, फिर इसको इससे, है ना। तो करिए, तो हमने गुना कर दिया तो आ गया हमारा कितना, सॉरी, तीन एक्स माइनस नौ बराबर पंद्रह। ये नौ उधर जाके प्लस हो जाएगा तो थ्री एक्स बराबर पंद्रह जोड़ नौ कितना हो गया चौबीस, और एक्स का मान कितना हो गया आठ आ गया। एकदम आसान है, है कि नहीं? अरे है कि नहीं, आसान है ना, बिल्कुल है। आइए अगला प्रश्न पे आइए। अगला प्रश्न बबुआ है एक्स बटे दो माइनस सात बराबर पंद्रह। ऐसे सवाल को कैसे बनाएंगे आप याद रखिएगा, यहाँ लघुत्तम लेंगे। क्या करेंगे, यहाँ कुछ नहीं है, नीचे में एक है, हर इसका एक हो गया। अब हम इसका लघुत्तम लेंगे, लघुत्तम लेंगे तो नीचे दो गुना एक दो हो जाएगा, दो से गया एक बार में, ऊपर में वही रह जाएगा, एक से गया दो बार में तो माइनस चौदह बराबर पंद्रह। याद रखिए इसमें गुणा हो जाएगा तो ये तीस के बराबर हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए एक्स माइनस चौदह, एक्स का मान कितना हो गया तीस और जोड़ चौदह, तो यहाँ एक्स का मान कितना हो गया चौवालीस। एकदम आसान है, एकदम आसान है कि नहीं है? तो इसी तरीके से आप सब बनाएंगे, ठीक है। माइनस दो एक्स बटे सात जोड़ दो बराबर आठ, इस तरीके से है। यहाँ भी वही सवाल हुआ है, अलग नहीं है कुछ, फिर भी आइए बनाते हैं। यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ लघुत्तम ले, यहाँ एक बना लेंगे इसके हर में, और लघुत्तम लेंगे तो आएगा सात, सात से सात एक बार में जाएगा तो ये माइनस दो एक्स वही का वही रह जाएगा। एक से गया सात बार में तो सात गुने दो कितना हो गया चौदह बराबर कितना हो गया आठ हो गया। अब इस आठ को इसमें गुना कर दीजिए, आठ सत्ते के छप्पन। यहाँ देखिए माइनस दो एक्स और जोड़ चौदह, ये उस तरफ ले जाएंगे, घटाएंगे तो ये हो जाएगा, इधर आके घट जाएगा ना, छप्पन में से चौदह जाएगा कितना होगा बयालीस, और भाई साहब ये माइनस दो एक्स। अब देखिए जरा इससे ये कट जाएगा तो माइनस इक्कीस बार में कितना हो गया बताइए, माइनस इक्कीस, एक्स का मान कितना आ गया माइनस इक्कीस। आइए आगे आते हैं। चलिए चौथे नंबर पे आइए, सात, ये एकदम आसान सवाल है, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे दीजिए आप लोग, हम इसे बता देते हैं। देखिए अब ई वाला है, इसमें क्या करेंगे, इस सात को उस तरफ भेजेंगे तो माइनस तीन एक्स यही रहेगा, और इधर अठारह पहले से है, ये सात उस तरफ जाएगा, उधर जाके माइनस सात हो जाएगा। ये जरा देखिएगा, माइनस तीन एक्स बराबर अठारह में से सात गया ग्यारह, एक्स का मान कितना हो गया ग्यारह बटे माइनस तीन, मतलब इसी को एक्स बराबर माइनस ग्यारह बटा तीन भी लिख सकते हैं, या इसी को माइनस ग्यारह बटा तीन ऐसे भी लिखा जा सकता है, जैसे मन वैसे लिखे, बतिया बराबर है। आगे देखिए ये वाला जो प्रश्न है, प्रश्न है कि भैया यहाँ पे इसको इस तरफ लाएंगे, समझिए बात को, इसको इस तरफ लेके आएंगे, किसी एक को, जैसे एक्स के अलावा सबको इस तरफ लेके आना है बारी बारी से। फिलहाल के लिए चालीस को हम इधर ले आएंगे, अठारह और ये चालीस प्लस में इधर आके माइनस यानी कि घट जाएगा, बराबर माइनस तीन एक्स, ठीक है। इसमें से ये घटा कितना हो गया? बाईस, कितना वो भी भाई बड़ा कौन है? ए, ये चालीस है और चालीस के पास चिन्ह कौन सा है? माइनस, अठारह के पास कुछ नहीं है तो प्लस, बराबर माइनस तीन एक्स, ठीक है ना। अब देखिए माइनस तीन माइनस कट गया तो एक्स का मान कितना आ गया? बाईस बटा बाईस बटा तीन। अब जरा देखिए तो ये हमने सही बनाया है क्या कि गलत बना दिया है? देखिए तो जरा ये चालीस है, इस तरफ आ गया, अठारह माइनस चालीस हो गया। अब अठारह में यहाँ पे आ गया माइनस बाईस, ये हो गया माइनस तीन, तो यहाँ से माइनस और माइनस कट गया। देखिए यहाँ पे आपको उत्तर सही दिया होगा किताब में, यहाँ पे गलत बना है पर आपके किताब में सही होगा, ठीक है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। तो यही आपका उत्तर हो जाएगा कितना भाई? बाईस बटा तीन, वो भी प्लस में, ये माइनस यहाँ पे नहीं होगा, देखिए ना यहाँ से ये कट जाएगा, ठीक है। आगे आइए, छठे पे आइए बबुआ लोग ही देखिए यहाँ पे माइनस, यहाँ पच्चीस बटा छः, यहाँ पे क्या है? कुछ नहीं है तो भाई यहाँ पे एक लगा लेंगे, कुछ नहीं है तो एक है। आइए लघुत्तम लीजिए, लघुत्तम लेंगे तो छः आएगा, छः से गए एक बार में, ऊपर हो जाएगा पच्चीस, माइनस एक से गया छः बार में, नौ छः के चौवन, चौवन वाई बराबर ग्यारह। अब ये इसमें गुना हो जाएगा, कितना हो जाएगा? ग्यारह छः के छियासठ। अब देखिए यहाँ पे है पच्चीस माइनस चौवन। अब देखिए ये जो है उस तरफ जाएगा, ये प्लस में है, उधर माइनस होगा। यहाँ पे चर कौन सा है? वाई है, ये उधर जाएगा भाई छियासठ माइनस पच्चीस और माइनस चौवन वाई। अब देखिए यहाँ पे छियासठ में से पच्चीस जाएगा, कितना हो जाएगा? तो हो जाएगा इकतालीस पाँच छियालीस और बीस छियासठ, इकतालीस बराबर ये माइनस चौवन वाई है, वाई का मान इकतालीस बटा चौवन लेकिन माइनस में, और यही आपका उत्तर हो जाएगा वाई का मान, ठीक है, यहाँ आया भी है, ठीक। आगे चलिए, अगला प्रश्न है, देखिए ये आपका काफी अच्छा सवाल है, लेकिन बच्चों को होती है क्या कि डेसिमल में प्रॉब्लम होता है। चलिए आइए बनाते हैं, ट्राई करते हैं इसको। देखिए ये 2.4 रहने दीजिए भाई साहब, ये x आप जान लीजिए यहाँ कुछ नहीं है, एक है, यहाँ पे बटा का जोड़ जैसे बनाएंगे तो 2.5 वही का वही रह जाएगा, और यहाँ पे याद रखिएगा x माइनस भाई 2.5 से एक बार में कट गया तो एक को x में गुना किए x आ गया, फिर x इसको काटेंगे तो भाई 2.5 बार में जाएगा और इसमें गुना कर देंगे तो माइनस दो पॉइंट पाँच हो गया। अरे हो गया कि नहीं हो गया? अब ये वाला इधर आके गुना हो गया, तो अब 2.5 गुने 2.4 और यहाँ x माइनस दो पॉइंट पाँच है, ठीक है। अब जरा यहाँ पर देखिए कि इसको इस तरफ लेके आएंगे, x बराबर में दो पॉइंट पाँच गुना दो पॉइंट चार, और ये माइनस में इधर आकर प्लस में हो गया दो पॉइंट पाँच। जरा ये बताइए कि क्या दो पॉइंट पाँच, दो पॉइंट पाँच दोनों जगह है? तो दो पॉइंट पाँच को हम कॉमन ले लेंगे, यहाँ भी है और यहाँ भी है ना, तो दो पॉइंट पाँच को हमने ले लिया कॉमन। अब भाई साहब ये बच गया दो पॉइंट चार, और जोड़ में यहाँ पे क्या बच गया है, कुछ नहीं है तो दो पॉइंट पाँच यहाँ आ गया तो एक। कॉमन लेने आता है ना, कॉमन लेने आता है ना, एक्स का मान यहाँ पे आप कर दीजिए दो पॉइंट पाँच, और गुना में इसको करेंगे तो ये जोड़ने पे हो जाएगा तीन पॉइंट चार। चलिए बच्चा लोग, आप सभी लोग, मैं ऐसा उम्मीद करता हूं कि आप सभी इसको गुना कर लेंगे और गुना करके इसका उत्तर आप लोग निकाल लेंगे, ठीक है। इस दोनों को गुना कर देंगे, जो भी आएगा उत्तर आपका वही उत्तर हो जाएगा। आइए फिर भी कर लीजिए, पांच चौको बीस, दो चौके आठ, दो दस, दस और पंद्रह पच्चीस, दो दो तीन छह और दो आठ, कितना हो गया आठ पॉइंट पाँच जीरो, ठीक है। इन दोनों एक दो, दो अंक के बाद बिंदु होगा ना, एक दो, दो अंक के बाद बिंदु होगा, उत्तर कितना हो गया आठ पॉइंट पाँच जीरो, या तो आठ पॉइंट पाँच जीरो नहीं तो आठ पॉइंट पाँच, ठीक। आगे देखिए, ये देखिए यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये माइनस एक्स इसमें घटेगा तो ये कितना हो जाएगा और ये दस कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको दस को उस तरफ लेके जाना होगा, तो भाई साहब ये एक्स इसमें से घट जाएगा तो ये हो जाएगा टू एक्स, लेकिन ये दस उस तरफ जाकर के माइनस दस हो जाएगा। अब भाई एक्स की जगह पे भाई माइनस पांच तो हो ही ना जाएगा, ये गुना में उधर जाके भाग में तो दस तो दो से काट देंगे, पांच बार में चिन्ह या माइनस का है तो एक्स का मान माइनस पांच, ठीक है। आगे चलिए, यहाँ देखिए अब ये जो आप देख रहे हैं ये कि दो एक्स प्लस ग्यारह बटे चार और बराबर में इतना है। अब आपको यहाँ पे शुरू आ, मतलब ये बनाना है। आइए देखिए यहाँ ये जो दो है, ये दो इसको इस तरफ लेके आना पड़ जाएगा आपको, लेकिन फिलहाल के लिए हम लोग इसको बनाते हैं। तो ये दो का दो रहने दीजिए अभी, और भाई साहब ये इसको करिए, यहाँ कुछ नहीं है तो यहाँ बटा में यहाँ कुछ नहीं है तो एक है, तो यहाँ पे बटा में यहाँ चार लिखिए, एक से गया चार बार में तो ये हो गया चार एक्स, और ये ऊपर में वही ग्यारह, अरे भाई चार से गया एक बार में, बटा का जोड़ तो आता ही है आपको, है ना, इस तरीके से यहाँ हो गया तेरह। अब देखिए ये गया दो से, ये कितने बार में, दो बार में, लेकिन ये दो अब उधर जाके गुना हो जाएगा, क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा, तो ये तेरह दूनी के छब्बीस और ऊपर में आ गया चार एक्स जोड़ ग्यारह, ये ग्यारह उस तरफ घटेगा तो इधर आ जाएगा पंद्रह और इधर हो जाएगा चार एक्स, एक्स का मान कितना आ गया पंद्रह बटे चार। सिंपल एकदम आसान तरीके से। देखिए इसमें कितना लंबा बना हुआ है, हम लोगों ने कितने सही से और कितने आसान तरीके से बहुत छोटे से में ही हमने बना लिया। देखिए बच्चे, मैं ये उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को मजा आ रहा होगा और अच्छा लग रहा होगा। यदि लग रहा है ना तो चैनल को लाइक कर, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों को जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, यहाँ पर देखिए ये जो अगला प्रश्न है ये है भाई, यहाँ पे दोनों हर जो है वो बराबर है, तो यहाँ बटा का जोड़ जैसे हम बना लेते हैं, ज्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पे देखिए हम बटा का जोड़ बनाते हैं तो भाई साहब ये तीन है, ये तीन है, तो यहाँ पे क्योंकि दोनों का हर बराबर है तो भाई तीन का तीन रहेगा, आप लघुत्तम भी ले सकते हैं, ठीक है। तीन से गया एक बार में, ऊपर एक से रह जाएगा, तीन से गया एक बार में और ऊपर जाके तो ये एक्स माइनस चौदह हो जाएगा, और बराबर में इधर कितना है, तीन बट्टे सात है, क्या है, तीन बट्टे सात। अब इसको उस तरफ करेंगे और इसको इस तरफ ले आके गुना कर देंगे, तो इसको सात को इससे गुना करके देखिए भाई, सात को इससे गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात एक, देखिए अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि ये तीन को उस तरफ यहाँ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे, व्रज गुणन करेंगे, तो ये तीन इधर आके गुना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। और भाई साहब ये जो सात आप देख रहे हैं, ये सात, ये सात को इस तरफ गुना कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका सात एक्स, सात एक्स, और एक बार इसके साथ गुना करेंगे तो चौदह सते, चौदह सते कितना होता है वो, चौदह सते अंठानवे होता है, जल्दी बताइए, चौदह सते अंठानवे होता है, और इसको उस तरफ भेज देंगे तो सेवन एक्स बराबर नाइन्टी एट प्लस नाइन, ये कितना हो जाएगा एक सौ सात, तो सेवन एक्स, सात से गज जाएगा क्या, नहीं जाएगा, एक्स का मान कितना हो गया एक सौ सात बटे सात। बोलिए सही है? अरे सही है कि नहीं? कितना लोग से बना है जल्दी कमेंट में हमको बताइए, बना है कि नहीं बना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम यहाँ पे अब इन समीकरण का जो है हम दैनिक रूप में भी उपयोग कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए कि यदि किसी के, कि, किसी आदमी की उम्र अपने बच्चे से तीन गुना है और उन दोनों के आयु का योग इतना हो रहा है, तो बताइए कि बच्चे की उम्र कितनी है। कुछ इस तरीके से हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे सवाल है कि दो संख्याओं का योग पंद्रह है। क्या है भाई? दो संख्याओं का योग पंद्रह है और यदि एक संख्या दूसरी से पाँच अधिक है तो दोनों संख्या ज्ञात कीजिए। भाई सवाल ये है कि भाई दो संख्याएँ हैं और दोनों में से एक संख्या जो है वो दूसरे से पाँच बड़ी है। मैंने कह दिया कि यदि एक संख्या पंद्रह होगी तो अगली कितनी होगी? अरे बीस होगी ना। मतलब क्या है कि इससे पाँच अधिक है। यदि ये दस तो ये पंद्रह होती, यही तो बात है। और ये पाँच तो ये दस, पाँच पाँच का अंतर है। लेकिन क्या ये सब उत्तर हो जाएगा क्या? नहीं। उसके लिए आपको यहाँ पे केस दिया रहेगा। देखिए सवाल में दिया हुआ है कि उन दोनों का योग कितना है। देखिए का योग पंद्रह है, कितना है? उन दोनों का योग पंद्रह है। तो मान लेते हैं कि एक संख्या यदि x है, यदि एक संख्या x है तो अगली संख्या x जोड़ पाँच, अरे एक संख्या दस तो अगली संख्या पंद्रह, तो एगो x है तो अगली संख्या x plus पाँच, ठीक है। तो अब जरा यहाँ खुद दिमाग लगाने वाली बात है बबुआ। देखिए यहाँ पे कि अब बोला जा रहा है कि ये भी एक संख्या और ये भी एक संख्या, इन दोनों का योग यानी x जोड़ x जोड़ पाँच कितना हो रहा है, कितना हो रहा है बताइए। इसका योग पंद्रह बताया जा रहा है, तो ये हो गया दो एक्स और ये पाँच उधर घटेगा दस, एक्स का मान कितना हो गया, एक्स का मान हो गया आपका पाँच हो गया, ठीक है। यानी एक संख्या पाँच है, एक संख्या पाँच है तो अगली संख्या तो पाँच प्लस पाँच कितना हो जाएगा दस। देखिए यहाँ पे एक संख्या से अगली संख्या पाँच अधिक है कि नहीं है, है ना। चलिए अगला, आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। आइए थोड़ा समझते हैं। आइए देखिए आयत क्या होता है बबुआ लोग बुझते हैं। देखिए आयत हम समझते हैं। आयत का मतलब क्या होता है, यही आयत है। ये क्या है, ये आयत है। अब देखिए आयत है तो ये लंबाई है और ये इसकी चौड़ाई है। इसको हम एल से इसको लंबाई कहते हैं और ये क्या है, बी से चौड़ाई यानी कि ब्रेथ, ठीक है। तो लंबाई और चौड़ाई। और आप सभी लोग जल्दी से छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में कि इसका क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, इसके क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है बताइए। देखिए इसका क्षेत्रफल का सूत्र होता है ना कि लंबाई को चौड़ाई से गुना कर देंगे। तो मैं यहाँ लिख देता हूं भाई, आयत का जो क्षेत्रफल होता है ना, क्षेत्रफल लंबाई गुना चौड़ाई होता है। इसको मैं लिख दूं लंबाई गुना चौड़ाई, ठीक, ये हो गया, ये तो हो गया आपका क्षेत्रफल। ठीक, अब देखिए यहाँ पे एक होता है परिमाप या परिमिति, परिमाप या परिमिति, ठीक है। अब देखिए परिमाप में होता है इसकी लंबाई, यानी ये भी एल तो ये भी एल, आप जानते हैं ये भुजा इसके बराबर, ये भुजा इसके बराबर, और ये 90 डिग्री का कोण बनाए, इसका मतलब ये एक आयत होगा, ये भी बी, ये भी बी, और आप जानते हैं इन चारों का योग यानी एल जोड़ B, L B L B जोड़ बी कितना होगा, जोड़िए दो एल और जोड़ दो बी, ये क्या निकल के आ गया, यही तो परिमाप है, दो दोनों में है, दो कॉमन ले लिया, ये एल और ये आपका क्या हो गया बी, यानी ये क्या हो गया आपका, ये हो गया परिमाप का सूत्र, दो गुना एल जोड़ बी, यानी दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई। तो यही है आपका परिमाप और यही आपका क्षेत्रफल, ठीक है। चलिए, तो मैं उम्मीद करता हूं आप सभी बच्चे समझ पा रहे होंगे मेरी बात को। आइए आगे अब हम बनाते हैं सवाल। तो सवाल आपको ये कह रहा है कि यदि कोई आयत है, आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। अरे भैया हमको नहीं पता है कि उसका लंबाई और चौड़ाई है कितना। अरे माना कि इसकी लंबाई देखिए क्या है, पहले पहले लंबाई है तब चौड़ाई है, तो लंबाई तीन और ये है, हमने माना कि लंबाई तीन एक्स है, कितनी है लंबाई, लंबाई कितनी है तीन एक्स है, और चौड़ाई आप ऐसे ही लिख के बनाएंगे, चौड़ाई दो एक्स है, माना कि लंबाई तीन एक्स है और चौड़ाई दो एक्स है, तो उसकी परिमिति तीस मीटर है। तो आप जानते हैं कि परिमिति का सूत्र क्या होता है, परिमिति का सूत्र दो गुना एल जोड़ बी होता है। लंबाई बोले तो एल और चौड़ाई बोले तो बी, तो यहाँ पे ये परिमिति यहाँ पे दिया गया है कितने के बराबर, तो देखिए यहाँ पे परिमिति दिया गया है तीस के बराबर। आप जानते हैं दो गुना में है तो इसको काट देगा तो पंद्रह हो जाएगा। यह लंबाई जोड़ चौड़ाई बराबर पंद्रह है। लंबाई का मान यहाँ कितना है तीन एक्स है और चौड़ाई का मान यहाँ पर दो एक्स है, बराबर कितना है पंद्रह है। तो तीन और दो को जोड़ देंगे पांच एक्स हो जाएगा बराबर पंद्रह। पांच से गया ये कितने बार में, तीन बार में। एक्स का मान कितना आ गया तीन आ गया। तो आइए हम लोगों ने लंबाई तीन एक्स माना है, तो असली में वास्तविक लंबाई कितनी होगी, तीन गुना में एक्स का मान कितना आ गया तीन गुने तीन यानी नौ, और एक्स का मान यहां भी रखेंगे तो दो गुना में वास्तविक चौड़ाई, तो दो गुने तीन कितना हो गया छह।
बोलिए समझ में आया? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कमेंट में लिख के हमको बता दीजिए। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अब आता है आपका प्रश्नावली 2.2, ठीक 2.2 बनाते हैं, आइए मजा आएगा, इसको भी बनाते हैं। तो बबुआ यहाँ पर आपको दिया गया है कि यदि किसी संख्या के आधे में से एक बटा चार घटाया जाए तो एक बटा आठ प्राप्त होगा, ठीक है। यदि किसी संख्या के आधे में से, सवाल को समझिए, एकदम सवाल को समझिए पहले तभी बनेगा कि संख्या के, यदि किसी संख्या के आधे में से, अरे हमने कहा यदि संख्या हमने 20 माना तो उसका आधा मतलब दो से भाग दे देंगे तो 10 आया ना, तो यहाँ भी वही करना है कि यहाँ पे यदि संख्या x है तो संख्या का आधा कितना हो जाएगा, दो, यानी संख्या का आधा x बटा दो हो गया। और उसमें से माना की संख्या आप बनाएंगे कैसे, माना की संख्या दी गई संख्या x है तो प्रश्न अनुसार भाई x बटा दो में से हमने एक बटा चार को घटाया तो क्या प्राप्त होता है, एक बटा आठ प्राप्त हुआ। समझ गए, एक बटा आठ प्राप्त हुआ। अब यहां पे आप जान लीजिए कि ये माइनस उधर प्लस हो जाएगा, एक बटा दो ऐसे ही रहने दीजिए, एक बटा आठ जोड़ एक बटा चार, ये माइनस है उधर प्लस हो गया। अब यहां देखिए जरा कि ये एक्स बटा दो ऐसे रहने दीजिए और ये इस तरफ आठ है, आठ को गया एक बार में एक जोड़ चार गया दो बार में दो। अब जरा यहां पर देखिए एक्स का मान कितना हो गया भैया, ऊपर में तीन और गुना में ये उधर जाके इधर भाग में उधर जाके गुना हो जाएगा, बटा में आठ हो जाएगा। ये गया कितने बार में, चार बार में, तो ये एक्स का मान आ गया तीन बटे चार। उत्तर कितना आ गया आपका बताइए, एक बटा, तो संख्या ज्ञात कीजिए। अरे भैया एक्स को कैसी संख्या है, एक्स संख्या कौन सी है बताइए, संख्या कौन सी है, तीन बटे चार। देखिए जरा सही है कि गलत है, संख्या कौन सी है, दो एक तीन बटे आठ, संख्या तो तीन बट्टा चार आ रहा है ना निकल के, तो इसमें तो एक बटा, चलिए देखते हैं, हो सकता है कहीं पे मिस्टेक हुआ हो। कहाँ गया, हाँ, संख्या में से एक बट्टा, संख्या के आधे में से हमने एक बट्टा चार घटा दिया तो एक बट्टा आठ प्राप्त हो गया, एक बट्टा दो ये उधर चला गया प्लस हो गया, तो यहाँ पर लघुत्तम आठ हुआ और ठीक है, लघुत्तम तो यहाँ पे आठ हो जाएगा और ऊपर में चार दूनी का दो एक तीन हो गया। ठीक है, आठ से गया एक बार में तो एक और चार दूनी को, ठीक है, और उसके बाद इधर में दो है तो ये हमारा हो गया तीन गुने में दो और नीचे में हो गया आठ, दो से गया चार बार में, ऊपर बच गया तीन, तीन बटा चार। देखिए संख्या जो है वो तीन बटा चार ही होगा, ठीक है ना। संख्या तीन बट्टा चार यदि होगा तभी जाकर के एक बट्टा चार घटा देंगे तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा दो बट्टा चार यानी एक बट्टा दो। नहीं, कहीं तो मिस्टेक है, मिस्टेक आई, हम लोग फिर से बनाते हैं। संख्या के आधे में से हमने एक बट्टा चार घटाया तो इसका मान आया एक बट्टा आठ, कहीं तो गलती हमने की है। एक बट्टा दो और ये चार को उस तरफ भेजा हमने तो एक बट्टा आठ जोड़ एक बट्टा एक बट्टा आठ जोड़ एक बट्टा चार हो गया, ठीक है। अब ये एक बट्टा दो वही का वही रह गया और यहाँ पे हमने लघुत्तम ले लिया तो भाई लघुत्तम आ गया इनका आठ, एक बार में गया चार दूनी के आठ, दो बार में गया तो ये हो गया हमारा तीन बट्टे आठ, तीन बट्टे आठ हो गया हमारा। तो एक्स बराबर में है, ये भाग में है, ऊपर में जाके गुना हो गया चार, तीन बट्टे चार। अभी तो वही बात आ रहा है यार, तो तीन बट्टा चार में से हमने घटाए यदि एक बट्टा चार भी तो कितना आ जा रहा है, ये आ जा रहा है दो बट्टे चार, इससे गया दो, एक बट्टा दो ही तो आ रहा है। आखिर हमने कहाँ मिस्टेक किया है?